Hello everyone, I am Lokesh and welcome back to the channel. दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको Microsoft के AI Classroom सीरीज के सर्टिफिकेशन के बारे में बताने वाला हूँ. Microsoft की तरफ से ये प्रोग्राम आ गया है, जोकि 19 October से 24 October के भीच में होने वाला है. दोस्तों, थोड़े दिन पहले, करीबन 15-20 देज पहली ये प्रोग्राम हुआ था. उसके चलते मैं वीडियो नहीं डाल पाया था, क्योंकि वहाँ पे जो है रजिस्ट्रेशन क्लोज हो गए थे. लेकिन एक और बार Microsoft नहीं आपर रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर दिये हैं, बिल्कुल आपको 6 days की free training मिलेगी, इसी के साथ साथ digital goodies और free certificate. जी हाँ दोस्तों, काफी अच्छा प्रोग्राम होने वाला है, इस वीडियो को end तक देखीगा, पूरा बताऊंगा कि कैसे आपको इसमें register करना है, इससे क्या benefit मिलने वाले आपको, प्रोग्राम से related details पूरी बताऊंगा, तो वीडियो की शुरुबात करते हैं. अभी मैं Microsoft के official platform पे हूँ दोस्तों, Microsoft AI Classroom Series एक Microsoft की तरव से एक बहुत ही अच्छा प्रोग्राम है, जिसमें जो supported partner है, वो nascom future skills और जो supported है, वो github के द्वारा इसको support किया गया है दोस्तों, ये पूरा मतलब तीनों का जो है, वो mixture प्रोग्राम है, जब आपको certificate आएगा, उ इसके साथ nascom का भी रहेगा पूरा अच्छे से और github का भी रहेगा, तो ये जो है, ये बिल्कुल तीनों का supported program है, अब Microsoft AI Classroom Series के बारे में देख लेते हैं दोस्तों, कि ये जो है 19 October से 24 October के बीच में होने वाला है, दोस्तों जैसा कि हम सब भी जानते हैं कि अभी जो artificial intelligence है, machine learning है, data science है, augmented reality है, ये काफ़ी trending technology और आगे future इन पे होने वाला है, दोस्तों, तो इस हिसाब से Microsoft की तरफ से ये फ्री 6-day training program है, आप बता सकते हैं अपने resume में कि हमने अभी corona period में ये जो है, ये free training certificate करा था Microsoft की तरफ से इतना बहुत अच्छा certification होने वाला है, इसी के साथ ये बहुत ही अच्छा program होने वाला है, तो दोस्तों, इस टाइब से उन्होंने बता रखा है, कि Microsoft AI Classroom Series for Student in Association with, फिर उन्होंने NASCOM और GitHub के बारे में बता रखा है, फिर दोस्तों, अब ये work कैसे करता है, सबसे पहले समझ लेते हैं, कि ये काम कैसे करता है, फिर देखेंगे इसमे रजिस्टर कैसे करना है, और पूरा आपको बताऊंगा, अब जैसे सबसे पहले आपको अटेंड करनी है, AI Classroom Series, आप जैसे ही अटेंड करने है, पूरा ओनलाइन है, कुछ ओफलाइन नहीं है, कॉस्ट यहाँ पे आपको बिल्कुल कोई भी कॉस्ट पे नहीं करनी है, बिल Participation Certificate मिल जाएगा, Microsoft, NASSCOM और GitHub की तरफ से, फिर जो है आपकी जो Azure AI Skills है, उनको आप सोशल मीडिया पे अपडेट कर सकते हैं, जैसे कि आप बता सकते हैं, कि हमने अभी इतने दिन की ट्रेनिंग में यह सीखा, Microsoft की तरफ से यह सीखा, उन्होंने पूरा AI के बारे में यह बत सकते हैं, तो इस टाइप से दोस्तों यह वर्क करता है, फिर आपके जो है सेशन के speakers कौन हैं, मैं आपको बता देता हूं, दोस्तों, जैसा आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो National Technology Officer है, Microsoft India के, वो भी यहाँ पे हैं, फिर यहाँ पे काफी जाइब के CEOs हैं, बहुत बड़ी-ब तो आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप काफी कुछ नया सिखेंगे, इसके बारे में मैं आप आपको दोस्तों बता हूं, कि आप देख सकते हैं, कि यहाँ पे future skills के बारे में उन्होंने अच्छे से पता रखा हैं, कि किस टाइप के यहाँ पे पूरा जो session speaker से, वो आपको यहाँ पे किस टाइप से show हो रहे हैं, फिर दोस्तों, अब मैं आपको बता देता हूं, कि यहाँ पे process क्या होने वाली है, इसको बहुत अच्छे से समझेगा, बहुत जोलूरी process है, यह module 1 है, module 2 है, और module 3 है, अलग-अलग date को हैं, तीन module रहेंगे, पर मैं आपको पहले program के कैसे करना है, आप नीचे scroll करेंगे, तो सबसे पहले हम program के बारे में जान लेते हैं, कि जो Microsoft AI classroom में, वो एक initiative है, Microsoft के दोरा, फिर NASCOM future skills और supported by GitHub student, जो की train करेगा 1 million students को over 12 month, 12 month में वो 1 million students को करेगा train, इसी के साथ जो AI classroom series है, वो 3, 3 modules में divided है, 2.5 hours each, मतलब जो आपको modules complete करने में लगेंगे, वो आपको धाई गंटे यहां पर लगेंगे, धाई धाई गंटे यहां पर दिये हुए हैं, जिसमें आपको hands-on experience, experiment मिलेंगे, आपको post session, assignments मिलेंगे, जिससे कि आपको जो है knowledge check होता रहेगा, तो दोस्तों, आपको यहां पूरा session मे hands-on experience करने को भी मुका मिल रहा है, आपको पूरा hands-on experience हो जाएगा, आपको sessions के assignments भी मिलेंगे, फिर दोस्तों, आपको three modules को attend करना है, अच्छे से, तीनों modules को complete करना है, और attend करना है, विल्कुल उसमें से एक भी module को नहीं छोड़ना है, इच module में two hours का learning session है, वो 30 minutes का live question answer session है, subject matter experts के साथ, जी हाँ दोस्तों, two hours का आपका learning session होगा, जिसमें आप पूरा अच्छे तरीके से सीखेंगे, और 30 minutes का question answer session होगा, फिर two weeks online support मिलेगा आपको पीना किसी post के, जी हाँ दोस्तों, two weeks का आपको free support मिलेगा, Microsoft की तरफ से, और आपको जो है, industry recognized AI certificate भी मिलेगा, इसके सा कि आप यह Microsoft AI classroom कर लेंगे, अच्छे से, इसके बाद जो certificate आएगा, वो एक recognized certificate ही है, दोस्तों, इसी के साथ मैं आपको बता दूँ कि यह जो program है, जो students enrolled है, Indian universities, और resident है, जो India में रहते हैं, यह program सिफ ओनी के लिए है, और limited seats available है, यह attendance is on first come, first serve basis पे है, दोस्तों, तो मैं आपक capacity reached हो जाती है, तो फिर यहां पर registration close हो जाता है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि वीडियो इसले ही मैंने upload नहीं की थी, तो आप मेरी वीडियो देखे, फटा-फट से इसमें upload कर दीजेगा, काफी अच्छा program होने आला है, assessment and certification के बारे मैं बता देता हूँ, कि सबस पहले है, आपको assessment link दी जाएगी, यह modules complete होने के बाद दोस्तो, particular date, जैसे modules complete हो जाएगे, फिर particular date पर आपके assessment होगे, जिससे कि आप अपना certificate ले सकते हैं, assessment में multiple choice question होगे, 20 minutes रहेंगे, 30 questions के आपको answer करने पड़ेंगे, 3 attempt मिलेंगे आपको, इस assessment को clear करने के लिए, 3 attempt मिलेंग assessment link जो है, 26 October से November 10 के बीच में live रहेंगे, जी हाँ दोस्तो, 26 से 10 के बीच में live रहेंगे, आपको 80% score करना पड़ेगा, आप Microsoft AI workshop के लिए, दोस्तो काफी अच्छा certificate है, इसलिए इसका जो है assessment और certification का यह criteria है, दोस्तो, तो आप इसे अच्छे से समझीए, पढ़िए और उसके पर test दीजिए, जो certificate है, वो joint certificate होगा, जिसमें आपको Microsoft, NASCOM और future skills तीनों की तरफ से provide किया जाएगा, joint certificate, आप अपना certificate share कर सकते हैं, फिर दूरतों यहाँ पर resources के बारे में उन्होंने बता रखा है, कि किस टाइब से आपको जो है particular resources है, वो आप यहाँ से देख सकते हैं, कि आप activate कर सकते हैं, free student, azure student subscription, आप यहाँ से free में activate कर सकते हैं, azure ml studio classic subscription, आप यहाँ से activate कर सकते हैं, github account, github student developer pack, इस टाइब से इन्होंने आपर resources दे रखें, आपको यहाँ पर activate करने पढ़ेंगे resources क्योंकि वहाँ पर जब आप attend करेंगे उस workshop को assessments करेंगे, तो आपको वहा register कैसे करना है, अब यहाँ पर अलग-अलग date के according, अलग-अलग timing दिया है, उसके हिसाब से suitable आपको register करना है, पर मैं आपको बता दू, module 1, module 3, और module 3 के लिए आपको तीनों के लिए, module 1, 2, और 3 के लिए, तीनों के लिए registration करना है particular time के according, जैसे माल लीजे मुझे 19 October को करना है 8 से 10.30 a.m. तक, तो अब हम इस page पर आजाएंगे, आप देख सकते हैं कि पूरा यहाँ पर timing लिखा हुआ है, जैननाई, Kolkata, Mumbai, New Delhi, 11 a.m. to 1.30 जैसे मैंने यह ले लिया है, अभी 11 a.m. to 1.30 p.m. तो इस type से उन्होंने module के बारे में बता रखाए कि है module के इस type से, अब mail आएगा आपको, यहाँ पर वो mail आजाएगी, congratulations your seat is reserved, आप देख सकते, congratulations your seat is reserved for the Microsoft AI classroom series module 1, इस type से आपको module 2 और module 3 के लिए भी करना है, as convenience आपको क्या suitable लगता है time के according, तॉप कर सकते हैं, पर यहाँ पर मैं आपको बता दू, first come first serve basis पर ही यहाँ पर attendance जो रहती है, वो होती है दोस्तो, seat भी आपको उसी हिसाब से reserved होगी, तो आप वीडियो देखे, फटा-फट से इसमें apply कर दीजे, data science, जैसे ही आप यहाँ पर कर देते हैं, आपको इस type का mail आजाएगी, congratulations आपने कर दिया है, अब यहाँ से आपको event के से join करना है, clicker to join the digital event, जैसे ही आप यह करेंग Microsoft AI platform के बारे में जानेंगे, क्या है वो पूरा, इस type से duration इस type से दे रखा है, तो इस type से module 2 और module 3 भी आपको register करने, अपने time के according, आपको कौन सा time suitable होता है, आप module के बारे में कर सकते हैं, आपको अलग-अलग mail आजाएगे कि आपने module 2 और module 3 के लिए register कर दिया है, फिर assessment link एक 30 questions रहेंगे, 20 minutes रहेंगे, इसके बाद आपको यहां से certification मिल जाएगा, इसी के साथ यहां पर उन्हें digital beliefs का भी बोला है दोस्तों, तो मैं उम्मीद करता हूँ, आपको वीडियो बहुत अच्छी लगे होगी, इसे अपने दोस्तों के साथ share कीजे, आपने हमारे channel को अभी त कोई भी doubt आ रहा है, बुच से comment section में पूछ सकते हैं, तब तक के लिए happy learning, thank you.